दोस्तों, अगर आपको कील मुहासों की समस्या है और ठीक नहीं हो पा रही है तथा आँखों के नीचे काले घेरों की समस्या है और आपकी एज भी ज़्यादा दिखती है तो दोस्तों परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। दोस्तों, यह पालक आपकी सभी समस्याओं को हल कर देगी। दोस्तों, इस वीडियो को ज़रूर देखें। नमस्कार दोस्तों, Green eco vatika में आपका एक बार फिर स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आपको पालक के बारे में ऐसी जानकारियाँ दूंगा जो शायद आपने उसके बारे में नहीं सुना होगा। और दोस्तों, आपके बहुत सारी समस्याएं जैसे कील मुहासों की समस्या, काले घेरों की समस्या, सन प्रोटेक्शन वाली समस्या, दोस्तों त्वचा का काला होने की समस्या और दोस्तों फ्री रेडिकल डैमेज की समस्या, इस प्रकार दोस्तों बहुत सारी समस्याएं होती हैं। आँखों से लेकर डायबिटीज़, डाइजेशन सिस्टम, खून में कमी आदि सभी समस्याओं के लिए ये बहुत ही उपयोगी होता है। और दोस्तों किस प्रकार उपयोगी होता है आज मैं आपको दोस्तों इसके बारे में बताने वाला हूँ। तो चलते हैं दोस्तों, पालक के जानकारी के विषय में आपको बताने वाला हूं। दोस्तों सबसे पहले देखिए दोस्तों इस पालक को, तो दोस्तों इस पालक का जो वैज्ञानिक नाम है वो दोस्तों स्पिंचिया ओलेरेसिया है। दोस्तों पालक को इंग्लिश में स्पाइनेच कहा जाता है। दोस्तों पालक की उत्पत्ति फारस से मानी जाती है और दोस्तों सदियों से बहुत ज़्यादा पौष्टिक और स्वास्थ्यवर्धक खाद्य पदार्थ के रूप में इसका उपयोग होता है और ठंडियों का बहुत ही प्रचलित खाद्य पदार्थ माना जाता है इसे। दोस्तों चीन में सबसे ज़्यादा उत्पादन होता है पालक का। दोस्तों यह एक वार्षिक पौधा है और पत्तेदार सब्जी के रूप में उपयोग किया जाता है। दोस्तों अमरंथेसी कुल का ये पौधा है और सलाद के रूप में भी कच्चा इस्तेमाल किया जाता है। इसका सूप भी बनता है, इसके सैंडविच वगैरह में भी इसका इस्तेमाल होता है और बहुत से खाद्य पदार्थों में इसका इस्तेमाल होता है। दोस्तों आपको जानना चाहिए कि इसके अंदर कौन-कौन से पोषक तत्व होते हैं। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि इसके अंदर प्रोटीन, विटामिन्स भी पाई जाती हैं, जैसे vitamin A, B complex, vitamin C और विटामिन के पाई जाती है। दोस्तों विटामिन सी बहुत ज़्यादा मात्रा में पाई जाती है इसमें। और दोस्तों इसमें मिनरल्स भी बहुत पाए जाते हैं, जिनमें आयरन सबसे ज़्यादा पाया जाता है और दोस्तों मैग्नीशियम और कैल्शियम भी बहुत ज़्यादा मात्रा में पाया जाता है। दोस्तों सबसे ज़्यादा ज़रूरी बात तो यह है दोस्तों इसमें बहुत कम मात्रा में कैलोरी पाई जाती है और दोस्तों इसमें उच्च मात्रा में पानी मौजूद होता है जो कि पानी की कमी को दूर करता है। दोस्तों 100 ग्राम में इक्यानवे ग्राम पानी इसमें पाया जाता है। दोस्तों अब मैं आपको पालक से होने वाले उन लाभों के बारे में बताऊंगा जो शायद दोस्तों आपने नहीं सुना होगा। सबसे पहले बात करते हैं दोस्तों, मांसपेशियों में ताकत देता है ये पौधा और हड्डियों को स्वस्थ रखता है, क्योंकि दोस्तों ये जो पौधा है इसमें विटामिन और मिनरल्स, जिसकी बात करें कैल्शियम, दोस्तों कैल्शियम बहुत ज़्यादा मात्रा में पाया जाता है, जिसके कारण से हड्डियों में सुधार लाता है, हड्डियों को स्वस्थ रखता है। दोस्तों ब्लड प्रेशर को भी कम करता है पालक। जो व्यक्ति ब्लड प्रेशर वाले होते हैं, जिनका हाई ब्लड प्रेशर होता है, उन्हें रोज़ पालक खाना चाहिए। दोस्तों डायबिटीज़ को भी कंट्रोल करता है और दोस्तों कैंसर से भी लड़ने में सहायक होता है। जिन व्यक्तियों को कैंसर है उसे भी पालक की सब्जी खानी चाहिए। दोस्तों बाल, नाखून और त्वचा में भी सुधार करता है और नेत्र रोग यानी दृष्टि रोगों को भी अच्छा करता है। जिन व्यक्तियों को आँखों से संबंधित समस्याएँ होती हैं, उनको पालक का ज़रूर सेवन करना चाहिए। दोस्तों, ये वज़न को घटाता है क्योंकि कम कैलोरी पाई जाती है और दोस्तों हार्ट अटैक की समस्या को भी ख़त्म करता है। दोस्तों, ये मस्तिष्क में सुधार करता है, तंत्रिका तंत्र को मजबूत करता है और खून की कमी को नहीं होने देता। आँखों के नीचे अगर दोस्तों काले घेरे मौजूद हैं तो उसको भी ठीक करता है। दोस्तों, इस प्रकार पालक बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। अब दोस्तों मैं उन समस्याओं के बारे में बताऊंगा जो आज की डेट में आम समस्या है और दोस्तों लोग इससे बहुत परेशान रहते हैं। दोस्तों, पालक खून की कमी और शरीर में आयरन की कमी नहीं होने देता क्योंकि इसके अंदर दोस्तों भरपूर मात्रा में पानी होता है। ये देखिए इसके स्टेम, इसके देखिए स्टेम इसके यहाँ पर ये देखिए बहुत ज़्यादा इसमें पानी मौजूद होता है। ये देखिए इसका तुरंत रस निकल आता है। और दोस्तों इसकी पत्तियों में भी बहुत ज़्यादा मात्रा में पानी होता है। और दोस्तों इसके अंदर आयरन भी भरपूर मात्रा में होता है, जिसके कारण से शरीर में आयरन की कमी नहीं हो पाती, यानी खून की कमी नहीं हो पाती। दोस्तों, जिन व्यक्तियों के आँखों के नीचे काले घेरे हो जाते हैं, जिसको दोस्तों पेरी ऑर्बिटल हाइपर पिगमेंटेशन कहा जाता है, दोस्तों इससे लोग बहुत परेशान रहते हैं और उसकी एज भी ज़्यादा दिखने लगती है। तो दोस्तों ये आयरन की कमी से होने वाली बीमारी है। दोस्तों इसके लिए पालक बहुत ही अच्छा साबित हो सकता है। इसके लिए दोस्तों पालक में आयरन भरपूर मात्रा में पाया जाता है, जिससे यह समस्या दूर हो सकती है। दोस्तों एक कटोरी में पालक को पीसकर इसका रस निकाल लें और दो से चार बूंद इसका रस लें और उसे रुई की मदद से प्रभावित भाग पर लगाएं। और दोस्तों इस रस को जहां पर काला घेरा है वहां पर लगाने से दोस्तों अगर आप एक हफ्ते में दो बार ऐसा करेंगे तो दोस्तों जल्द ही आपके काले घेरों वाली समस्या खत्म हो जाएगी। दोस्तों त्वचा के लिए बहुत ही अच्छा माना जाता है पालक। दोस्तों त्वचा को हाइड्रेट रखने में भी बहुत ही मददगार होता है। त्वचा के हाइड्रेशन में सुधार में मदद करता है। इसके पत्तों में उच्च मात्रा में पानी पाया जाता है। दोस्तों प्रति सौ ग्राम में इक्यानवे ग्राम पानी पाया जाता है और दोस्तों विटामिन सी भी इसमें मौजूद होता है, जो कि हाइड्रेट यानी हाइड्रेशन वाली प्रॉब्लम को बहुत जल्द सॉल्व कर देता है। दोस्तों इसके लिए दोस्तों दो कप कटे हुए पालक को लेकर इसका पेस्ट बना लेना चाहिए और दोस्तों त्वचा पर लगाना चाहिए। पाँच मिनट तक इसको त्वचा पर लगाए रखें, इसके बाद इसको धो लें। दोस्तों अगर ऐसा आप हफ्ते में दो बार करेंगे तो दोस्तों जल्द ही आपको हाइड्रेशन वाली प्रॉब्लम ख़त्म हो जाएगी। दोस्तों एंटी एजिंग होता है पालक। दोस्तों यानी अगर सूरज की जो हानिकारक किरणें होती हैं, जिसको यूवी रेडिएशन कहते हैं, इसके कारण से दोस्तों स्किन में प्रॉब्लम आने लगती है, जिसको स्किन एजिंग कहते हैं। दोस्तों, यह खतरा बहुत ही नॉर्मल होता है, अधिकतर लोगों को हो जाता है जब वो धूप में रहते हैं। दोस्तों, पालक में मौजूद एमिनो एसिड एंटी एजिंग के रूप में काम करते हैं। इसके लिए दोस्तों, आधा कप कटे हुए पालक को पेस्ट बना लें और दोस्तों उसमें एक छोटा चम्मच नींबू का रस और एक छोटा चम्मच शहद तथा एक छोटा चम्मच जैतून का तेल, इन सभी को अच्छी तरह से मिला लें। और दोस्तों, ये जो मिक्सचर बन जाता है इसको त्वचा में अच्छी तरह से लगाएं। और दोस्तों, इसके पहले आप त्वचा को धो लें और उसको तौलिए से अच्छी तरह पोंछ लें, बाद में इसको लगाएं और 15 से 20 मिनट तक इसको लगाए रखें। इसके बाद नॉर्मल वाटर से पान चेहरे को धो लें। दोस्तों, आप हफ्ते में दो बार इसको ऐसा करें, जिससे दोस्तों एंटी एजिंग में आपको तुरंत लाभ मिलेगा। इस प्रकार दोस्तों, पालक बहुत ही प्रकार की बीमारियों में लाभदायक होता है। दोस्तों, त्वचा के रंग में सुधार करने के लिए बहुत फ़ायदेमंद होता है। स्किन पिगमेंट डिसऑर्डर वाली बीमारियां इससे हल हो सकती हैं, क्योंकि दोस्तों इसमें विटामिन सी पाया जाता है जो एंटीऑक्सीडेंट की तरह काम करता है और दोस्तों स्किन टोन को सुधारने में भी मदद करता है। दोस्तों, कील मुहासे जिन व्यक्तियों के हैं उनको पालक प्रतिदिन खाना चाहिए। दोस्तों, कील मुहासों की समस्या आज की एक आम समस्या हो गई है। बहुत सी क्रीम लगाते हैं लोग, टेबलेट भी लेते हैं, तब भी ये समस्या दूर नहीं होती। दोस्तों, इसके लिए आपको हैरान होने की ज़रूरत नहीं है। दोस्तों, कील मुहासों की समस्या ये पालक ही हल कर देता है। दोस्तों, आपको प्रतिदिन केवल पालक का सेवन करना है और इसका रस आप चेहरे पर भी लगा सकते हैं। दोस्तों, सन प्रोटेक्शन का भी काम करता है यह पालक और फ्री रेडिकल डैमेज से बचाने के लिए भी पालक महत्वपूर्ण होता है। इस प्रकार दोस्तों, पालक बहुत ही स्वास्थ्यवर्धक होता है, स्वास्थ्यवर्धक गुणों से भरपूर होता है। इसलिए आपको पालक का नियमित सेवन करना चाहिए, चाहे जिस रूप में पालक खाएं, मगर आप इसका सेवन ज़रूर करें और अपने शरीर को हमेशा स्वस्थ रखें, मजबूत रखें। इसी के साथ दोस्तों, आज का वीडियो बस इतना ही। अब मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो हमारे वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। दोस्तों, आपको ऐसे ही वीडियो मैं हमेशा लाता रहूँगा। Thanks for watching my video and happy gardening.